तो फ्रेंड्स हम लोग सीख रहे थे यहाँ पे Smart Contact Manager और हम लोग अभी तक हम लोगों ने पिछले वीडियो में ये फॉर्म बनाया था। इस वीडियो में हमारा टास्क है गाइस कि हम लोग इस फॉर्म को साइन अप कराएंगे, that means इस फॉर्म को डेटाबेस में सेव कराएंगे, मतलब एकदम आसान वाले तरीके से, ठीक है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बट यहाँ पे हम लोग एक चीज़ मिस कर दिए, यहाँ पे एक check box terms and condition का मिस कर दिए। सबसे पहले वो चेक बॉक्स बना लेते हैं, then हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग डेटाबेस में पुश करते हैं। इस फॉर्म को कैसे करना है ध्यान से देखिए। हम लोग आते हैं एस टी एस में और हम लोग अपने फॉर्म पे आ जाएंगे और यहाँ पे आप देखोगे तो हम लोगों ने सारी चीज़ें बना ली थी। ये बेसिकली हमारी बटन थी, बट बटन के ऊपर ही यहीं पे हम लोग यहाँ पे एक चेक बॉक्स बना लेंगे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे कमेंट लगा के लिख दूंगा this is terms and condition agreement. तो मैं लिख देता हूँ terms and condition, condition agree, agreement, ठीक है, एग्रीमेंट, परफेक्ट है। अब यहाँ पे बनाते हैं तो सिंपली हम क्या करेंगे, एक टिप बना लेंगे। और बेसिक बात है कौन सा फॉर्म ग्रुप आपको पता ही होगा, फॉर्म ग्रुप, ठीक है। और फॉर्म ग्रुप पे एक डिप और लगाएंगे यहाँ पे फॉर्म चेक का, तो हम यहाँ पे बनाएंगे फॉर्म डैश चेक, परफेक्ट है। सब कुछ सही चल रहा है अभी तक, सब कुछ चले सही चल रहा है, माउस कर रहे हैं, माउस कर रहे हैं और आईपीएल आप लोग देख रहे हैं, बट अपना खुद का एप्लीकेशन बनाइए तो ज़्यादा मज़ा आएगा। आईपी आईपीएल देखने में इतना मज़ा आता होगा। आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपकी फेवरेट टीम कौन सी है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं, एक इनपुट टाइप बनाते हैं। तो हम लोगों ने इनपुट बना लिया एंड टाइप क्या करते हैं, इसको चेक बॉक्स कर देते हैं, टाइप चेक बॉक्स कर देते हैं, परफेक्ट है। और भी कुछ चीज़ें लगा देते हैं, इसका नेम दे देते हैं, कुछ भी नेम सपोज दे देते हैं एग्रीमेंट, ठीक है। सो मैं यहाँ पे देता हूँ एग्रीमेंट, एग्रीमेंट चाहे आप नेम बाद में दे दो कोई दिक्कत नहीं, अभी सबका देंगे तो इसका भी दे देंगे, ठीक है। और क्लास यहाँ पे हम लोग दे देते हैं इसका form dash check dash check dash input and ID आप चाहो तो दे दो, आईडी चाहो तो दे दो, दे देते हैं आईडी, आईडी दे देते हैं यहाँ पे एग्रीमेंट, वही आईडी मैंने दे दिया यहाँ पे एग्रीमेंट, ठीक है, एग्रीमेंट परफेक्ट है। नेक्स्ट एग्रीमेंट, बस बस बस। अब यहाँ पे हम लोग नीचे आते हैं और यहाँ पे एक लेबल बना देते हैं, लेबल, लेबल और लेबल किसके लिए, एग्रीमेंट के लिए, एग्रीमेंट, ठीक है। और लेबल के अंदर क्या लिखना है, accept, accept terms and condition, ठीक है, एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशन। एक बार देखते हैं इतना फॉर्म बन गया कि नहीं बन गया। हाँ परफेक्ट है, सही बना है, एकदम सही बना। बस इसको सेंटर पे कर सकते हैं हम लोग कैसे, एक्चुअली यहाँ पे हम लोग लगाते हैं ज़रा टेक्स्ट सेंटर, देखते हैं टेक्स्ट सेंटर, ठीक है। एक बार सेव करते हैं, सो परफेक्ट है आपका। देखो कि यहाँ टैप्स टर्म्स एंड कंडीशन आप एक्सेप्ट कर सकते हो या आप लेफ्ट में रहना तो ये टोटली आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। चलो ये सब सही है, आ जाते हैं वापस। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये फॉर्म ओपन कब हो रहा है, जब आप होम कंट्रोल पे फायर कर रहे हो साइन अप, ठीक है। सो मैं क्या क्या करूँगा, मॉडल में अपना यूज़र का ऑब्जेक्ट ब्लैंक भेज दूंगा। कैसे, यहाँ पे आप ऐड कर दीजिए मॉडल डॉट ऐड एट्रीब्यूट और यहाँ पे मैं यूज़र नाम से एक मैपिंग कर दूंगा और यहाँ पे न्यू यूज़र को भेज दूंगा, न्यू यूज़र को सेंड कर दूंगा, यूज़र को सेंड कर दूंगा। सो कौन सा यूज़र चाहिए मुझे, यूज़र, ठीक है, न्यू यूज़र मैंने लिया था, हाँ ठीक है। सो मैंने नया यूज़र भेज दिया, जिससे होगा क्या कि ब्लैंक फील्ड्स यहाँ से चली जाएंगी और जब आप वहाँ कुछ डालोगे तो वो फील्ड्स यहाँ पे आ जाएंगी, क्योंकि हमें एरर वगैरह भी तो भेजना होगा, तो इन सब चीज़ का आप ध्यान दोगे, ठीक है। तो हम लोग ने जब साइन अप पेज ओपन किया तो यूज़र नाम के की में ये डेटा भेज दिया। अब देखो मैपिंग आपको कैसे करनी है, इस फॉर्म से थोड़ा सा मैप बना के रखना है। कैसे, जब आप फॉर्म यहाँ पे लिख रहे हो, स्पेसिफाई कर रहे हो, तो यहाँ एक एट्रीब्यूट और स्पेसिफाई कर दो। वो किस लिए होगा भाई, ये एट्रीब्यूट होगा बेसिकली जो यूज़र वहाँ से आ रहा है उसका रेफरेंस रखेगा। तो हम लोग यहाँ पे कहेंगे टी एच कोलन ऑब्जेक्ट और हम यहाँ पे दे देंगे टी एच कोलन ऑब्जेक्ट और हम दे देंगे अपने उसका रेफरेंस। किसका रेफरेंस, जो की आपने वहाँ से पास की है, इस चीज़ का रेफरेंस यूज़र, ठीक है। सो यहाँ पे एरर आ रही, इंपोर्ट गलत हो गया एक, देखते हैं इसको हटा देते हैं, परफेक्ट है। तो अब हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट में सिंपली हम लोग यहाँ पे यूज़र मेंशन कर देंगे। अभी ये वेरिएबल है तो इसलिए हमने डॉलर फिर ब्रैकेट के अंदर रखा है, करली ब्रेसेस के अंदर। सो ये यूज़र है। अब बेसिकली हम लोग मान लो कभी गलत डेटा सर्वर साइड रेंडरिंग हुई और कोई डेटा यूज़र में है ऑलरेडी, तो वो डेटा इन बॉक्स में दिखाना भी चाहिए। तो हम यहाँ पे हर एक बॉक्स में यहाँ पे लगा के लिखेंगे। देखिए हम लिखेंगे टी एच कोलन और वैल्यू। वैल्यू मतलब अगर यूज़र में कुछ पास आ रहा है बाय डिफ़ॉल्ट तो वो चीज़ मुझे दिखाओ। जैसे मैंने कहा ये नेम है तो यूज़र डॉट नेम, तो यहाँ पे अगर आपने यूज़र में नाम भेजा है तो इस फील्ड में ऑटोमेटिक दिखने लगेगा, ठीक है। इसी तरह हम लोग यूज़र डॉट ईमेल ले लेते हैं यहाँ पे T H colon T H colon value and value में हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं यूज़र डॉट, ये क्या है भाई ईमेल, तो हमें यूज़र डॉट ईमेल, ठीक है। नीचे आ जाते हैं, पासवर्ड आप चाहो तो पासवर्ड फिल कर दो, अदरवाइज पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पासवर्ड तो बार बार नया एंटर करना होगा, गलत भी होगा तभी नया एंटर करना होगा, तो उसको छोड़ देते हैं, ठीक है। और ये क्या है भाई, ये इसमें रखना होगा, ठीक है। तो हम लेंगे T H colon value and value में सिंपली हम लोग यहाँ पे रख देंगे user dot user dot user dot user dot, ये डिस्क्रिप्शन था, अबाउट था, देखते हैं एक बार देखना पड़ेगा यूज़र के अंदर क्या था, ये अबाउट था, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग ने अबाउट रख दिया। सो I think अभी तक हम लोग सही चल रहे हैं, अभी तक हम लोग सही चल रहे हैं, हाँ अभी तक हम लोग सही चल रहे हैं, ठीक है। अब एग्रीमेंट पे आप डालो चाहे ना डालो, क्योंकि अगर नहीं एक्सेप्ट किया होगा या एक्सेप्ट किया होगा तो आप डाल सकते हो, अदरवाइज छोड़ सकते हो, बार बार एक्सेप्ट करा लेंगे। सो आप देखोगे जिस चीज़ चीज़ में आपको ज़रूरत है उस चीज़ में आपने वैल्यू स्पेसिफाई कर दिया। अब नेम भी तो स्पेसिफाई करना होगा डेटा यहाँ से ले जाने के लिए, ठीक है। सो अब आप आ जाओ एक एक करके नेम स्पेसिफाई कर दो, इसका नाम, नेम का नाम। आप देखो यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ जो आप नाम दोगे वो इन फील्ड से मैच करनी चाहिए। ये जो नाम है ये नेम होना चाहिए, जिससे यहाँ डेटा ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो हम यहाँ पे नेम ने, नेम का ना, नाम का नाम नाम देंगे एंड then यहाँ पे जो नाम मैं यूज़ करूँगा नेम, वो मैं यूज़ करूँगा ईमेल, जिससे डेटा चला जाए, परफेक्ट। और पासवर्ड पासवर्ड यूज़ करूँगा। सो मैं यहाँ पे लिखूँगा name is equal to password परफेक्ट है सब कुछ अभी। और यहाँ पे भी हम लोग नेम यूज़ करेंगे एंड नेम में हम लोग यूज़ करेंगे अबाउट, और यहाँ पे आप नाम मैंने यूज़ कर लिया एग्रीमेंट, तो एग्रीमेंट वैल्यू चली जाएगी, हालांकि ये उसमें नहीं है, उस वाले फील्ड में नहीं है, अपने ऑब्जेक्ट में, यहाँ पे इस यूज़र के ऑब्जेक्ट में ये नहीं होगा, उस यहाँ पे सिर्फ मिलेगा name, email, password and about मिलेगा, बाकी कुछ नहीं मिलेगा। बट फिर भी हम लोग उसको गेट करेंगे, वहाँ पे अभी गेट करेंगे। सो अभी तक तो सब कुछ परफेक्ट चल रहा है। अब एक बार डेटा गेट करते हैं तो सभी हमें एक हैंडलर बनाना पड़ेगा। हम यहाँ पे एक हैंडलर बना लेते हैं और हैंडलर किस पे होगा, मैप कर रहा होगा, डू रजिस्टर पे होगा, ठीक है। सो हम लोग आ जाते हैं अपने होम में ही, होम बना लो या यूज़र नाम से एक नया बना लो, बट फिलहाल हम अभी होम में बना लेते हैं, ठीक है। बट मैं यहाँ कमेंट करके लिख दूंगा this handler for handler for registering registering user, ठीक है। तो हम सिंपली पब्लिक लिख देंगे एंड स्ट्रिंग और लिख देंगे रजिस्टर यूज़र, रजिस्टर यूज़र। और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे, चीज़ें आपको मेंशन करनी है क्या क्या। सबसे पहले तो रिटर्न करना है सक्सेस पेज, तो मुझे वही पेज दिखाना है साइन अप वाला, ठीक है। अभी देखिएगा साइन अप, ठीक है, वही पेज जाएगा। अब यहाँ पे हमें यूआरएल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूआरएल पे ही तो डेटा आएगा, तो यूआरएल इंपॉर्टेंट है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे एट द रेट और पोस्ट मैपिंग, क्योंकि हम पोस्ट मेथड के थ्रू तो डेटा भेज रहे हैं, तो पोस्ट मैपिंग यूज़ करेंगे। या आप यहाँ पे रिक्वेस्ट मैपिंग यूज़ कर सकते हो। रिक्वेस्ट मैपिंग में आप दो चीज़ बता सकते हो, डू रजिस्टर, एक बार ये ये यूआरएल आप देख लीजिए अपने साइन अप से, तो हम यहाँ से यूआरएल एक बार देख लेंगे, ठीक है, डू रजिस्टर. तो हम यहाँ डू रजिस्टर, अगर आप चाहो तो कॉपी कर लो, गलत ना हो पाए बस, ठीक है। तो ये हमारा मैपिंग हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे मेथड बताना होगा, अदरवाइज बाय डिफॉल्ट एक गेट होता है, तो हम यहाँ बता देंगे मेथड, और मेथड में हमें आप देखोगे तो दो चीज़ स्पेसिफाई करने के लिए यहाँ पे मुझे लिखना पड़ता है वैल्यू, ठीक है, और मेथड के लिए फिर मुझे अलग से कॉमा लगा के मेथड, और यहाँ पे लिखना होता है H T T P method dot dot post, ठीक है। तो आप पुट पोस्ट मैपिंग कर देते तो ये चीज़ लिखनी नहीं पड़ती, ये चीज़ मैं बता चुका हूँ, ठीक है। सो आप देखोगे यहाँ पे हमें रिक्वेस्ट मेथड लिखना शायद एक बार देख लेते हैं, ठीक है। सो हाँ, request method dot post, perfect, अब सही है। तो यहाँ पे डेटा आ जाएगा, लेकिन डेटा आएगा तो हम क्या करेंगे, ध्यान से देखना। हम यहाँ पे सबसे पहले तो हम मॉडल एट्रीब्यूट की हेल्प से हम सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा, हम लोग यहाँ पे मॉडल एट्रीब्यूट की हेल्प से डेटा को एक्सेप्ट कर लेंगे पूरे ऑब्जेक्ट में, ठीक है। सो हम यहाँ पे करेंगे मॉडल एट्रीब्यूट और हम यहाँ पे पास कर देंगे यूज़र, क्योंकि हम लोगों ने वहाँ पे ऑब्जेक्ट में यूज़र दिया था, तो यहाँ यूज़र लिख देंगे एंड देन यूज़र टाइप का एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे। इससे होगा क्या, आपका डेटा जो जो फील्ड्स मैच करेंगी आपके फॉर्म से, उन जो जो फील्ड आप जो जो फील्ड का नाम आपके फॉर्म से मैच करेगा और इस यूज़र ऑब्जेक्ट से मैच करेगा, वो वो फील्ड वो वैल्यूज़ अपने आप इसमें आ जाएंगी। तो मुझे पता है सब कुछ मैच करेगा, बस मैच जो नहीं करेगा वो है हमारा ये टेक्स्ट फील्ड, सॉरी ये चेक बॉक्स, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे और चेक बॉक्स के लिए अलग बनाएंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, चेक बॉक्स के लिए एक अलग वेरिएबल बना लेंगे जिसमें डेटा रिसीव करेंगे। सिंपली कैसे बनाना आप देखें, यहाँ पे यूज़ करें रिक्वेस्ट परम, तो हम लोग यूज़ करेंगे रिक्वेस्ट परम और रिक्वेस्ट परम में सिंपली आप अपनी पास कर दिए कुछ चीज़ें। सबसे पहले आप नाम पास करिए। सो मैं यहाँ लिखूँगा वैल्यू और वैल्यू में अपना नाम दे दूँगा, चेक बॉक्स का नाम दे दूँगा, अपना नाम नहीं दूंगा। तो यहाँ पे चेक बॉक्स का नाम क्या है नीचे से देख लीजिए, शायद एग्रीमेंट था, बट फिर भी आप चेक करके यहाँ पे लिखिए एग्रीमेंट था। तो ये नाम बेसिकली मैं यहाँ पे दे दूँगा अपने कंट्रोलर में, ठीक है। अब अगर आपने चेक नहीं किया है तो मैं यहाँ पे इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू दूंगा, तो मैं यहाँ लिख दूंगा डिफ़ॉल्ट एंड डिफ़ॉल्ट वैल्यू में मैं दे दूंगा फॉल्स। अब फॉल्स बेसिकली ऐसे दोगे तो गलत होगा, तो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग दूंगा, वो अपने आप से बाय डिफ़ॉल्ट टाइप कास्ट कर देगा, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट टाइप कास्ट कर देगा, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे सिंपली इस ब्रैकेट के बाहर चलते हैं और यहाँ पे एक बुलियन टाइप का वेरिएबल बना लेते हैं। रैपर क्लास यूज़ कर लो, चाहे आप बुलियन यूज़ कर लो, ठीक है। और यहाँ पे एग्रीमेंट, ठीक है, ये हो गया। अब मॉडल ले लो आप, ठीक है, मॉडल ले लो जिससे डेटा भेजना हो, क्या पता हमें और यूज़र का ऑब्जेक्ट भेजना भी तो होगा अगर एरर वरर आएगी, तो मैंने यहाँ पे मॉडल ले लिया। इतनी सारी चीज़ें ले लिया। मैं फिर से आपको बता दूँ क्या क्या लिया है। एक बेसिकली मैंने लिया है यूज़र, यूज़र का डेटा यहाँ इसमें रखने के लिए, एंड then यहाँ पे मैंने लिया है बुलियन एग्रीमेंट के लिए, एंड then model लिया है। अब देखो सबका डेटा एक बार प्रिंट करके देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एग्रीमेंट प्रिंट करता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखूँगा एग्रीमेंट, एग्रीमेंट में आप एग्रीमेंट प्रिंट कर दीजिए, परफेक्ट है। एंड then user भी प्रिंट कर दीजिए, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र और <clears throat> यहाँ पे यूज़र प्रिंट कर दिया। अब देखते हैं डेटा आता है कि नहीं आता है, एग्रीमेंट आ रहा है, यूज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यूज़र में देखते हैं टू स्ट्रिंग मेथड बनाया है क्या। हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं, शायद टू स्ट्रिंग मेथड बनाया नहीं होगा तो बना लेंगे, ठीक है। सो नहीं बनाया, सो हम लोग यहाँ पे टू स्ट्रिंग मेथड बना लेते हैं। सोर्स पे चलते हैं, generate to string, select all and then generate, perfect है। अब हम लोग डेटा सबमिट करते हैं, देखते हैं डेटा आता है कंसोल पे हमारे कि नहीं आता है। कंसोल पे आएगा उसी हिसाब से हम लोग काम करेंगे, ठीक है। सो हम लोग कम यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं और सिंपली आ जाते हैं अपने, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, होम पे चल लेते हैं, then sign up पे चल लेते हैं और यहाँ पे हम कुछ इंसर्ट करते हैं, suppose test and test at the rate Gmail dot com और यहाँ पे पासवर्ड कुछ दे देते हैं एंड लिख देते हैं nothing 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 and then check कर लेते हैं एंड then submit करते हैं। सो आप देखोगे आप टू रजिस्टर गए और सेम फॉर्म आ गया। ऑब्वियसली बात फॉर्म तो आना ही आना था क्योंकि आपने जो व्यू दिखाया है वो सेम दिखाया है, बट यहाँ पे देखो एग्रीमेंट ट्रू आ गया, आईडी जीरो हो गई बाय डिफॉल्ट, नेम टेस्ट हो गया जो आपने वहाँ नाम डाला था, ईमेल में सही ईमेल आ गई, पासवर्ड में सही पासवर्ड आ गया, रोल नल आ गया बाय डिफॉल्ट, इनेबल्ड फॉल्स आ गया बाय डिफॉल्ट। तो अब हमें इनेबल्ड ट्रू करना है, इमेज यूआरएल नल हो गई एंड अबाउट में नथिंग आ गया, कॉन्टैक्ट्स अभी है नहीं तो कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट्स ब्लैक आ गया, मतलब सारा डेटा परफेक्टली यहाँ पे आ रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे। अगर आप यहाँ पे नहीं चेक करोगे, फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे नहीं चेक किया कुछ, क्या देखते हैं, सपोज आपने सब कुछ लिखा होगा और आपने चेक नहीं किया और सबमिट कर दिया, सो आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे एग्रीमेंट में फॉल्स आ गया। तो आप यहाँ पे कंडीशन लगा सकते हो अपने होम कंट्रोलर पे, जो भी जैसा भी कंडीशन आपको लगाना है यहाँ पे, अगर एग्रीमेंट फॉल्स है तो आप पहले से एरर मैसेज दे दो, ऐसा ना, पहले से क्या दे दो आप एरर मैसेज दे दो, या जो भी एक्सेप्शन वगैरह थ्रो करनी है आप एक्सेप्शन वगैरह थ्रो करा सकते हो और सब चीज़ें मैनेज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। सब चीज़ें अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हो और उसी हिसाब से आप एरर मैसेजेस वापस, एरर मैसेज को वापस भेज सकते हो। बट यहाँ पे हम लोग को क्या कराना है, रजिस्ट्रेशन कराना है। सो हम लोग रजिस्ट्रेशन कराएंगे, देखो ध्यान से देखिएगा, हम लोग क्या करेंगे, सिंपली एक बार फॉल्स तो आ गया, हम लोग इफ़ लगा के चेक कर लेंगे एग्रीमेंट फॉल्स है। इफ़ अगर जो एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट अब इस केस में तो ट्रू हो जाएगा, लेकिन अगर आप चेक नहीं करोगे तो इसका मतलब अब फॉल्स हो जाएगा, जस्ट रिवर्स द कंडीशन. तो यहाँ पे हम लोग का मतलब चेक बॉक्स नहीं चेक हुआ है, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, मैं एस आउट लिख दूंगा और यहाँ पे लिख दूंगा you have not, you have not, you have not, you have not agreed the terms and condition, terms and condition, terms and conditions, ठीक है। अब ये आपको नहीं दिखेगा, ये यूज़र को नहीं दिखेगा, ये आपको कंसोल पे दिखेगा। तो जब भी एग्रीमेंट नहीं आएगा तो ये आ जाएगा। आप ध्यान से देखो यहाँ पे क्या करेगा, यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अगर रिटर्न होता है साइन अप तो सिंपली मैं क्या करूँगा, अपने मॉडल में ऐड करूँगा यूज़र का object, model dot add attribute, और यहाँ लिखूँगा यूज़र, यूज़र, और यहाँ पे अपना यूज़र का ऑब्जेक्ट ऐड कर दूंगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि जो डेटा आया है इसमें यूज़र में, वही डेटा वापस चला जाएगा, और वापस चला जाएगा तो इस फॉर्म में आपके दिख जाएगा सारा डेटा। कोई एरर के केस में दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे मान लो आपने यहाँ पे सबमिट किया और एक्सेप्ट कर लिया, या आपने पासवर्ड कुछ डाला, और तो देखिए यहाँ पे सारा डेटा आ गया अपने आप से। तो फ्रेंड्स अब यहाँ तक तो हमारा डेटा पहुँच रहा है। अब हमें यहाँ क्या करना है, डेटाबेस में पुश करना है इस डेटा को, और अभी एरर को कैसे हैंडल करेंगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे, ठीक है। सो अब हम लोग क्या करेंगे, अपने रिक्वायर्ड वैल्यूज़ पहले आप सेट कर लीजिए, ठीक है। जो जो बची हुई फील्ड्स हैं, जैसे यहाँ पे प्रिंट करने से पहले आप क्या करो, यूज़र का रोल सेट कर दो, सेट रोल, जो भी यूज़र आ रहा है, क्योंकि रोल आपने नहीं सेट किया तो मैंने कहा रोल जो होगा इसका वो रोल अंडरस्कोर यूज़र होगा, नॉर्मल यूज़र होगा। And then user dot set enabled को मैं क्या करूँगा, ट्रू कर दूंगा, ठीक है। देन पासवर्ड अगर इनकोडर आपने लगा के रखा है तो इनकोडर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इनक्रिप्ट बीक्रिप्ट पासवर्ड इनकोडर यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे बीक्रिप्ट बीक्रिप्ट पासवर्ड इनकोडर का ऑब्जेक्ट चाहिए होगा। तो अब देखो ऑब्जेक्ट कैसे मिलेगा, आप ध्यान से देखो। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक कॉन्फ़िगरेशन क्लास बना लेते हैं, ठीक है। राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे चलते हैं, एंड देन आप एक क्लास बना लो, यहाँ पे कॉन्फिग, कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन या माई कॉन्फिग, ठीक है, माई कॉन्फिग क्लास आपने बना लिया। और सिंपली ये क्लास नॉर्मल पैकेज में गई, तो एक काम करते हैं, इसको एक और पैकेज बना लेते हैं। सो हम लोग एक पैकेज बना लेते हैं, स्मार्ट के अंदर ही बना लेते हैं पैकेज, माई पैकेज नाम देते हैं डॉट कॉन्फिग, और इसी कॉन्फिग में अपनी क्लास को मूव कर देते हैं।
ठीक है। सो सिंपली हमने कॉन्फ़िग में अपनी क्लास को मूव कर दिया। अब हम लोग यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन यूज़ कर लेंगे, कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग एक बीन डिक्लेयर कर देंगे, तो लिखेंगे public bcrypt password encoder, ठीक है। या आप पासवर्ड इनकोडर यूज़ करो, हम्म, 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 क्या यूज़ करना है आपको, पासवर्ड इनकोडर या बी क्रिप्ट पासवर्ड इनकोडर यूज़ कर लो, बी क्रिप्ट, बी क्रिप्ट। आप अच्छा एक चीज़ और है यहाँ पे, अभी अभी हम लोगों ने सिक्योरिटी नहीं लगाया, यहाँ पे हम लोगों ने क्या नहीं यूज़ किया, हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है क्या, सिक्योरिटी। तो स्प्रिंग सिक्योरिटी तो अभी आपको बी क्रिप्ट पासवर्ड इनकोडर नहीं मिलेगा, आप कंट्रोल स्पेस करोगे। सो ये चीज़ स्टेप हम लोग बाद में करेंगे जब हम लोग सिक्योरिटी लगाएंगे, ठीक है। अभी आप इसको छोड़ दीजिए और हम लोग सिंपली, चलो ये चीज़ हो गई हमारी। अब हम लोग आ जाते हैं और पासवर्ड सेट हो गया, हम लोग आ जाते हैं अपने होम कंट्रोलर पे, हमारा रोल सेट हो गया, पासवर्ड सेट हो गया। अब हम लोग को सिंपली इस डेटा, इस यूज़र को सेव करने के लिए क्या चाहिए, आप खुद सोचो क्या चाहिए। हमें चाहिए अपने डाओ का ऑब्जेक्ट। डाओ कहाँ है भाई, डाओ ये है, तो किस डाओ का, यूज़र रिपोजिटरी का ऑब्जेक्ट चाहिए। सो हम लोग क्या करेंगे, इसको ऑटो वायर कर देंगे। आ जाएंगे अपने होम कंट्रोलर में और यहाँ पे हम लोग ऑटो वायर करेंगे किसको, यूज़र रिपोजिटरी को। तो लिखेंगे प्राइवेट यूज़र रिपोजिटरी और यहाँ लिखेंगे यूज़र रिपोजिटरी और इसमें हम लगा देंगे ऑटो वायर। तो इसका ऑब्जेक्ट मुझे यहाँ पे मिल जाएगा और अब हम लोग यहाँ पे इसको यूज़ कर पाएंगे। कैसे यूज़ कर पाएंगे, सिंपली प्रिंट करने के बाद, चाहे प्रिंट करने से पहले आप यहाँ पे लिख दो this dot user repository dot save और अपनी एंटिटी पास कर दो, यूज़र डेटाबेस में ये चिपका देगा, मतलब सेव कर देगा। और सेव करने के बाद ये <clears throat> बेसिकली रिटर्न भी कर देगा आईडी शायद, देखते हैं क्या रिटर्न करता है। सो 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 आप इसको सेव कर देखो, ठीक है, हाँ यूज़र रिटर्न कर देगा, नॉट आईडी। तो जो यूज़र <clears throat> ये ऐड करेगा वो उसका ऑब्जेक्ट रिटर्न भी कर देगा। सो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे रिजल्ट में सेव कर लेंगे एंड द रिजल्ट को इस बार प्रिंट करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं डेटा जा रहा है डेटाबेस में कि नहीं जा रहा है, बाद में मैसेज वगैरह हम लोग दिखाते जाएंगे, ठीक है। सो हम लोग एक बार आते हैं और अब रिफ्रेश मार लेते हैं, ठीक है। सो हम लोग एक बार आते हैं, रिफ्रेश मार लेते हैं और यहाँ पे देखते हैं, अपना नाम देते हैं दुर्गेश और यहाँ पे दे देते हैं dev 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 at the rate Durgesh dot com और यहाँ पे पासवर्ड दे देते हैं कुछ एंड यहाँ पे हम लोग देते हैं my name is Durgesh, Durgesh and simply हम लोग टर्म्स एंड कंडीशन को सेव करते हैं एंड यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सबमिट कर देते हैं। सो आप देखोगे रजिस्टर पे वापस आ गया होगा, इसका मतलब कुछ ना कुछ हुआ होगा। देखते हैं क्या हुआ है। <clears throat> तो कंसोल चेक करो आप, सबको सही है। और आपका यूज़र यहाँ पे क्या हुआ, यूज़र देखिए रजिस्टर भी हुआ जिसकी आईडी ज़ीरो है, ये तो यूज़र पहले आईडी ज़ीरो होगी, ठीक है, पहले आईडी ज़ीरो होगी। देन देन आप देखोगे नाम आ गया, इनेबल्ड ट्रू आ गया, ठीक है। यूज़र देखो रोल यूज़र आ गया, परफेक्ट है। एंड इमेज यूआरएल नल आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अबाउट में आ गया। अब डेटाबेस एक बार चेक करते हैं, देखते हैं यूज़र डेटाबेस में गया है कि नहीं गया है, डेटाबेस में यूज़र गया है कि नहीं गया। सो हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं अपना वर्क बेंच और कर लेते हैं अपना लॉगिन।
ठीक है, और चेक कर लेता अपना Smart Contact, Smart Contact जो आई थिंक ये नहीं चल रहा है क्या, नहीं चल रहा है क्या, <laughs> MySQL पे टेस्ट करते हैं, ठीक है। सो <clears throat> चल रहा है, स्मार्ट कॉन्टैक्ट पे देखते हैं, टेबल्स पे देखते हैं, यूज़र पे सेलेक्ट करते हैं। सो आप देखोगे यहाँ पे एक तो बाय डिफ़ॉल्ट ये पहले का है, ठीक है। सो इसको हटा दो वरना ये हम लोग का भी नया है। ये अबाउट आ गया, डेव आ गया, इनेबल्ड में ट्रू आ गया, इमेज यूआरएल नल आ गया, नेम दुर्गेश आ गया एंड पासवर्ड दुर्गेश आ गया, रोल यूज़र आ गया। तो अभी सारा काम हो रहा है। फिर से हम लोग इन दोनों को डिलीट करके फिर हम लोग क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं एक नया। तो हम लोग इन दोनों रोज़ को डिलीट कर देते हैं एंड then save कर देते हैं एंड then हम लोग क्या करते हैं, फिर से हम लोग यहाँ पे साइन अप मारते हैं, ठीक है। सो हम लोग का <clears throat> देखो नेम लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, पासवर्ड हम लोग लिख देते हैं, ठीक है, पासवर्ड लिख देते हैं एंड अबाउट लिख देते हैं I am Java programmer और हम लोग इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। अभी इसका मैं लॉजिक बताऊंगा, सेव कर देते हैं, देन फिर से उसी पे आ गया, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर यहाँ आते हैं रिफ्रेश मारते हैं, सो आप देखोगे आपका डेटा आ चुका है परफेक्टली। इमेज यूआरएल अभी हम लोग दे देंगे बाय डिफॉल्ट, किसी इमेज का नाम दे देंगे या कुछ भी दे देंगे, ठीक है। सो हम लोग यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट इमेज दिखा देंगे। चाहो तो यहाँ पे आप दिखा सकते हो, जैसे आपने प्रोफाइल सेट की, user dot set profile set image URL और यहाँ पे एक नाम दे दो default, default, default dot P N G file, ठीक है, डिफ़ॉल्ट फॉल्ट, ठीक है, डॉट पी एन जी। तो ये बेसिकली आपका नाम हो जाएगा, परफेक्ट। तो अभी इसका मतलब साइन अप हो रहा है, बस मुझे मैसेजेस को थोड़ा मैनेज करना है। तो मैसेजेस को मैनेज करने के लिए मैं एक क्लास बना लूँगा हेल्पर में। तो सिंपली मैं एक क्लास बनाऊंगा <clears throat> और क्लास बनाऊंगा जिसका नाम दे दूंगा मैसेज, ठीक है। मैसेज में बेसिकली मुझे कंटेंट चाहिए मैसेज का और उसका टाइप वगैरह भी चाहिए, तो एक क्लास ही बना लूँगा और इसको डालूंगा मैं किस पैकेज में, इसको डालूंगा मैं अपने स्मार्ट के तो अंदर डालूंगा, साथ ही साथ मैं इसका नाम दे दूंगा हेल्पर में डालूंगा हेल्पर। इसके अंदर मैं कुछ हेल्पर क्लासेस यूज़ करूंगा तो वो डालता रहूँगा, H E A L P R helper, H E L H E L P R helper, और सिंपली मैं फिनिश कर दूंगा। <clears throat> तो यहाँ पे मैसेज में क्या क्या लेना है मुझे, मैसेज में मुझे कुछ नहीं चाहिए, एक स्ट्रिंग चाहिए, स्ट्रिंग कंटेंट चाहिए, प्राइवेट स्ट्रिंग कंटेंट, ठीक है। और हम लोग एक और ले लेते हैं, कुछ टाइप ले लेते हैं कि भैया वो सक्सेस होगा क्या होगा, कोई मैसेज भेजना होगा तो, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे टाइप, इसका क्या टाइप होगा, परफेक्ट है, सब चीज़ आ रही है। अब हम लोग क्या करेंगे, नॉट टाइप स्ट्रिंग यार टाइप है, ठीक है। अब हम लोग इसका कंस्ट्रक्टर बना लेंगे, तो मुझे चाहिए इसका पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर, तो मैं ऐड जाऊँगा, import generate constructor using field, select all कर लूँगा एंड देन जनरेट कर दूंगा। एंड गेटर सेटर चाहिए मुझे, सो मैं सोर्स पे जाऊँगा, generate getters and setters, getters and setters कहाँ है, हेरा, सेलेक्ट ऑल एंड जनरेट। अब इस क्लास को यूज़ करूँगा मैसेज को देने के लिए। कैसे मैसेज को देने के लिए, देखिए देखते जाइए मैं क्या करूँगा, अपने होम कंट्रोल से मैसेज, पहले तो अगर सब कुछ सक्सेस हो गया दैट मीन सेव हो गया, तो इसके बाद मुझे सक्सेस भेजना है, इसके बाद मुझे क्या भेजना है, सक्सेस भेजना है।
सो, <clears throat> मैं क्या करता हूँ, एक काम करता हूँ, चलो इन सबको पहले क्या करता हूँ, एक ट्राई कैच के अंदर रखता हूँ। इन सबको मैं ट्राई और कैच के अंदर रखता हूँ। तो सब कुछ मैंने कट कर लिया and try and catch simply मारूंगा और इन सबको मैं ट्राई के अंदर रख दूंगा, जो भी इस प्रोसेस मेरा हो रहा था। और कैच में मैं क्या करूँगा, यहाँ ऑब्वियसली बात है कोई एरर आएगी तभी कैच चलेगा, और अगर एरर नहीं आएगी तो कैच नहीं चलेगा। दैट मीन्स कैच के अंदर से मुझे एरर भेजना है। अगर एरर आ गई, यहाँ कैच के अंदर मुझे एरर आ गई तो मैं E dot print stack trace तो लिख प्रिंट कर दूंगा। देन मुझे यूज़र को भी एरर दिखाना है ना, यूज़र को एरर दिखाना है। सो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं इस सेशन में मैसेज डालूंगा, जो सेशन मैंने यहाँ लिया है इस सेशन में बेसिकली मैं मैसेज डालूंगा। तो यहाँ पे अगर मैसेज आ गया, यहाँ पे आ गया, दैट मीन्स मुझे मैसेज डालना है। तो मैं क्या करूँगा, मैसेज में मैं डालूंगा सबसे पहले तो मैं मॉडल डॉट ऐड एट्रीब्यूट तो करूँगा, और ऐड एट्रीब्यूट में मैं लिखूँगा यूज़र, पुरानी फील्ड्स यूज़र, ठीक है। उसके बाद मैं लिखूँगा सेशन में एट्रीब्यूट ऐड करूँगा, सेशन वेरिएबल क्या लिया है भाई, देखते हैं। वेरिएबल मैंने सेशन नहीं लिया है तो एक बार ले लेते हैं कॉमा लगा के, H T T P session, H T T P session, session, ठीक है। अभी सेशन में मैसेज भेजने के लिए, मैसेज डालने के लिए, तो यहाँ पे session dot dot set attribute और यहाँ पे बेसिकली मैं लिखूँगा मैसेज, ठीक है। तो ये बेसिकली मैंने मैसेज डाल दिया और यहाँ पे मैं यूज़र का मैसेज का ऑब्जेक्ट डालूंगा, क्योंकि कई सारे मुझे मैसेज चाहिए। तो मैं लिखूँगा न्यू, न्यू और न्यू में मुझे क्या चाहिए, न्यू में चाहिए मैसेज, मैसेज, ठीक है। न्यू में मुझे मैसेज चाहिए और मैसेज में मुझे बेसिकली, अरे ये दूसरा मैसेज है भाई, तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, आपको सिर्फ मैसेज चाहिए जिसमें दो, ये वाला, तो कंटेंट चाहिए तो मैं लिख दूंगा something went wrong, server error, या जो भी आपको लिखना है लिख देता हूँ, लिख दो यहाँ पे something went wrong, something went wrong, perfect है, ये आ जाएगा। एंड देन आप चाहो तो क्या किसकी वजह से एरर है ये भी लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। सो आप यहाँ पे ई डॉट गेट मैसेज लिख सकते हो एंड टाइप आप यहाँ पे दे दो, क्या टाइप आप दे दो, ऐसा ही मैं अभी बताऊंगा। यहाँ पे दे दो अलर्ट, अलर्ट, अलर्ट और अलर्ट में एरर, एरर, ठीक है। ये बेसिकली रेड कलर का दिखाने के लिए मैसेज आएगा। एंड देन हम लोग यहाँ से रिटर्न कर देंगे same exact sign up page, return sign up page. ये हो गई बात एरर की। और एक चीज़ और कर देते हैं यहाँ पे, अगर एरर इनकेस आ गई, एरर इनकेस आ गई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, एरर आ गई तो मैं बेसिकली यहाँ पे यही मैसेज थ्रो भी कर दूंगा, कंसोल पे प्रिंट करेगा और मैं नई एक्सेप्शन थ्रो कर दूंगा, थ्रो थ्रो न्यू एक्सेप्शन, और एक्सेप्शन में यही मैसेज मैं डाल दूंगा, यही मैसेज डाल दूंगा। और ऑब्वियसली बात है अगर एक्सेप्शन आ जाएगी तो डायरेक्ट कैच ब्लॉक चल जाएगा, नीचे वाला चल जाएगा और वो मैसेज डालेगा और वो वापस भेजेगा। और अगर सब कुछ सही हो जाता है देन मैं क्या करूँगा, देन मैं सक्सेस मैसेज डालूंगा कि भैया हमारा काम हो गया है, देन हमारा काम हो गया, और यहाँ पे ब्लैंक यूज़र जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा न्यू न्यू डालूंगा, न्यू, एक सेकेंड लिखूंगा न्यू, एंड न्यू में मैं यूज़र डालूंगा अपना यूज़र, ठीक है, न्यू यूज़र, और ये इसको कर देते हैं स्मॉल एन यू, ठीक है, perfect, small N U not capital, थोड़ा सा ये क्लिप्स परेशान करता है, ठीक है। और यहाँ पे मैसेज क्या देना है, पेस्ट कर दीजिए, और मैसेज में यहाँ पे लिख दीजिए successfully register, successfully register, successfully registered, registered, और ये मैसेज सक्सेस का होगा तो आप यहाँ पे क्या लिखो, सक्सेस, सक्सेस, और अब इस बार रिटर्न साइन अप पेज। तो दोनों केस में साइन अप चाहिए। अगर आप चाहते हो कि एक केस में कोई और व्यू दिखे तो आप यहाँ पे व्यू का नाम बदल दो, दैट्स इट. और यहाँ पे मुझे शायद एक गलत इनपुट हो गया तो इसको आप हटा दो। सो ये केस है बेसिकली एरर को हैंडल करने का। अब मैसेज कैसे दिखाएंगे वो तो दूसरी बात है, बट फिलहाल एक बार समझ लीजिए, मैं फ्लो समझा देता हूँ। मैंने कहा अगर एग्रीमेंट नहीं आपने एग्रीमेंट किया है, एग्रीमेंट नहीं डन किया है, सो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सिंपली नया एक्सेप्शन थ्रो कर देंगे और वो चला जाएगा यहाँ पे, वो यूज़र को ऐड करेगा और सिंपली एक मैसेज डालेगा सेशन में और साइन अप पेज दिखा देगा आपको। और अगर सबको सही एग्रीमेंट आपने डाला हुआ है, मतलब चेक किया हुआ है, तो वो यूज़र सेट करेगा, इनेबल करेगा, इमेज सेट करेगा, प्रिंट भी करेगा एंड सेव करेगा, एंड देन यूज़र नया डालेगा, दैट मीन्स फील्ड्स अब ब्लैंक आएंगे वहाँ पे, एंड देन सेट करेगा success message and then sign up view फिर से दिखा दे। अब मेरा काम है कि हमको मैसेज दिखाना है, जो मैंने मैसेज यहाँ से डाला उसको एक बार दिखा के रिमूव कर देना। तो वो मैसेज मैं व्यू पे दिखा दो मैसेज, या आप सक्सेस पे दिखा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, या आप बेस पेज पे ही दिखा सकते हो, यहीं पे दिखा सकते हो, बेस पेज पे। कहाँ पे, बेस पेज पे, base dot H T M L पे आप, आप अपने सेक्शन के ऊपर यहाँ पे दिखा सकते हो अलर्ट, यहाँ पे आप अलर्ट दिखा सकते हो। कैसे दिखाना अलर्ट, ध्यान से देखिए। आप सिंपली आपको आना है बूटस्ट्रैप पे, तो हम यहाँ पे आ जाएंगे बूटस्ट्रैप पे, और यहाँ पे आपको चेक करना है अलर्ट, सर्च करना है, ठीक है। अब आप एक अलर्ट कोई चिपका लीजिए इधर से, ये वाला अलर्ट चिपका दीजिए यहाँ से, यहाँ पे चिपका दीजिए, ठीक है। अब ये कंडीशनल रेंडरिंग होगी भी, देखिएगा ऐसे अगर आप करोगे तब तो दिखेगा, यही मैसेज दिखेगा, बट ये यहाँ पे वो मैसेज दिखाना है जो यूज़र से आ रहा हो। तो अगर आप ऐसे आपने डाल दिया तो आपको देखिए, ये देखिए मैसेज दिख रहा है, ये देखिए मैसेज दिख रहा है, ठीक है। सो ये मैसेज बाय डिफ़ॉल्ट कहाँ दिख रहा है, ये मैसेज बाय डिफ़ॉल्ट आपका दिख रहा है बेसिकली सारे पेज पे दिख रहा है, और ये डायनेमिक मैसेज है, ठीक है, सॉरी स्टैटिक मैसेज है। सो एक काम करो, सबसे पहले तो या तो इसको क्या करते हैं, इसी में डाल देते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे कहीं डाल देते हैं, हाँ, या तो यहाँ पे मार्जिन जो आपने दिया उसको एक बार ज़ीरो करो साइन अप पेज में, तो ज़ीरो करते हैं ज़रा साइन अप पेज में। यहाँ पे मार्जिन जो आपने दे रखा है ये, इसको हटा देते हैं, देखते हैं, ठीक, कहीं और से मार्जिन आ रहा है, ये हल्का सा मार्जिन कहीं और से आ रहा है। तो अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो ये यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज यहीं पे सक्सेस मैसेज दे सकते हो।
तो फ़िलहाल तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, मैं यहीं पे मैसेज देने जा रहा हूँ। यहाँ मुझे ठीक नहीं लग रहा है तो ये चीज़ मैं इधर से कॉपी मारता हूँ एंड ये चीज़ लाता हूँ साइन अप पेज में और अपने कार्ड के अंदर ही यहाँ पे पेस्ट मारता हूँ। ठीक है, यहाँ पेस्ट मारता हूँ और रिफ्रेश मारता हूँ तो ये मैसेज यहाँ अब ठीक लग रहा है। यहाँ पे कोई मैसेज यहाँ आएगा तो ठीक है, लेकिन ये मुझे कंडीशनल रेंडरिंग दिखानी है यहाँ पे। अगर मैसेज आ रहा है तभी दिखाना है, अदरवाइज मैसेज नहीं दिखाना है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसको फुल स्क्रीन पे कर लेता हूँ और आप देखते जाओ क्या आपको कैसे करना है, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैसेज को कैसे दिखाएंगे, <clears throat> ठीक है। तो अब देखो इस डिव को आप तभी दिखाओगे जब मैसेज आपके सेशन में मैसेज नाम का एट्रीब्यूट हो। तो यहाँ पे एक इफ लगा दो, T H colon if, perfect है, T H colon if, T H colon if, और यहाँ पे आपको सेशन एक्सेस करना है। सो आप डायरेक्ट ऐसे एक्सेस करो, अगर सेशन में मैसेज होगा तभी ये दिखेगा, अगर मैसेज नहीं है तो ये नहीं दिखेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे। सो इस केस में मैसेज नहीं है तो नहीं दिख रहा, जब मैसेज आएगा रजिस्टर से तो ये दिखेगा। और दिखने के लिए यहाँ पे सिंपली आप देखो क्या करना है आपको, क्या करना है, क्या करना है आपको। देखो ये, ये जो है ना, ये डिपेंड करेगा टाइप ऑफ मैसेज कि अलर्ट प्राइमरी होगा कि अलर्ट सक्सेस होगा। तो मैं यहाँ पे एक dynamic alert type class add करूँगा, तो आपको यहाँ पे लिखना होगा, आपको लिखना होगा T H colon class append नाम का एक एट्रीब्यूट है, ये देखिए। और यहाँ पे कौन सी क्लास अपेंड करनी है, आप देखो आपका जो सेशन है उसके पास जो मैसेज एट्रीब्यूट है और उसके पास जो टाइप है, तो आपने उस टाइप में अगर अलर्ट सक्सेस दिया होगा तो यहाँ पे क्लास ऐड हो जाएगी अलर्ट सक्सेस की, तो ये ग्रीन कलर का दिखेगा। और अगर अलर्ट, अलर्ट आपने डेंजर दिया होगा तो क्लास जो है वो अलर्ट और मतलब रेड कलर पे दिखेगी डेंजर पे। देखते हैं यहाँ हम लोगों ने क्या दिया, तो हम लोगों ने यहाँ पे अलर्ट एरर दिया ना, इसको डेंजर कर देते हैं, रेड के लिए होता है डेंजर, तो हम लोग यहाँ पे डेंजर कर देते हैं, ठीक है। सो अब हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं एंड बूम, अभी तो रुक जाते हैं, यहाँ आ गया। अब मुझे मैसेज बेसिकली दिखाना है, सो मैं यहाँ पे मैसेज मुझे इसमें दिखाना है, तो आप इसमें कुछ यूज़ करो, चाहे पी यूज़ कर लो, ठीक है। पी में आप लिखो टी एच कोलन टेक्स्ट, और टेक्स्ट मुझे क्या चाहिए, वैसी बात है मुझे सेशन से कौन सा टेक्स्ट चाहिए, मैसेज का ऑब्वियसली बात कंटेंट चाहिए मुझे, तो आपका कंटेंट इस पी में आ जाएगा। अब जब एक बार कंटेंट दिख जाएगा सो आपको रिमूव भी करना होगा कि एक ही बार वो मैसेज दिखे, तो आप यहाँ पे यूज़ करिए टी एच कोलन ब्लॉक। बस आप देखते जाइए कोई ब्लॉक चलाने के लिए ब्लॉक, ठीक है, इसको बंद कर दीजिए एंड बंद कर दीजिए, ठीक है, टी एच कोलन ब्लॉक। और यहाँ पे आप चलाइए एक टी एच कोलन टेक्स्ट, ऐसा ही चला दीजिए इसको बस। और यहाँ पे बेसिकली आप यूज़ करिए सेशन वेरिएबल, ऐसे करके session, session dot remove attribute and यहाँ पे आप पास कर दीजिए अपना मैसेज बस। तो एक बार वो प्रिंट करेगा, फिर सेशन से ये वाला लाइन क्या कर देगा, उसको रिमूव कर देगा। बस देखते जाइए। सपोज आपने यहाँ पे, ठीक है, साइन अप किया और आपने सब कुछ डाला, सब कुछ सही, और आपने सब कुछ सही डाला, यहाँ पे ईमेल भी आपने, ईमेल भी आपने यहाँ पे कुछ डाल दिया, ठीक है, ईमेल भी आपने यहाँ पे डाल दिया Durgesh ईमेल डाल दिया ए बी सी। तो सपोज आपने सबको सही फिल कर दिया है बट आपने यहाँ पे चेक नहीं किया और आपने सबमिट किया, सो आप देखोगे यहाँ आ गया something, something went wrong and you have not agreed the term and conditions. तो आप एग्री कर लो यहाँ पे, ठीक है। सो आप एग्री कर लोगे एंड then आप इसको सबमिट कर पाओगे, ठीक है। अब यहाँ पे फील्ड नहीं आ रही है, देखते हैं क्यों नहीं आ रही, ठीक है। एक बार यहाँ पे फील्ड नहीं आ रही, यहाँ पे वैल्यू भी नहीं आ रही। सो अगर आप चाहो तो यहाँ पे भी टी एच वैल्यू रख सकते हो, ठीक है, टी एच वैल्यू रख सकते हो अगर आप चाहते हो तो उस केस में रख सकते हो, ठीक है। सो एक चीज़ हम लोग और करते हैं अपने मैसेज में, और देखो यहाँ एक्सेप्शन आ गई। क्या एक्सेप्शन आई, हम लोगों ने थ्रो किया था वो एक्सेप्शन आई, ठीक है। सो अब हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इन केस इन केस इसको टेक्स्ट सेंटर भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे क्लास ऐड कर सकते हैं, class of text dash center add कर सकते हैं। तो आपका जो मैसेज दिखेगा वो इस तरफ दिखेगा, ठीक है, मैसेज दिखेगा आपका इस तरफ दिखेगा। सो अगर आपने सबको सबमिट किया सही सही, ठीक है, सो हम लोगों ने सबमिट किया सबको सही सही, सो अब परफेक्ट है, मैसेज सही दिख रहा है। और अगर आप सबको सही डालोगे, सपोज आपने यहाँ पे डाल दिया एंड चेक भी कर दिया देन सबमिट कर दिया, सो आप देखोगे सक्सेसफुली रजिस्टर, तो आपका रजिस्ट्रेशन डायरेक्टली हो रहा है, आपका रजिस्ट्रेशन हो जा रहा है। तो अभी सबको सही है, वैलिडेशन हम लोग नहीं किया। सो अगर आप कमेंट सेक्शन में नीचे बताओगे तो मैं वैलिडेशन का वीडियो भी ले आऊँगा परफेक्टली, और रजिस्ट्रेशन हमारा परफेक्टली हो रहा है। इसमें जो छोटी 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 मोटी कमियाँ हैं वो आप क्या करिए, दूर करिए। और काफ़ी बढ़िया से हम लोग ने मैसेजिंग मैसेज वैसेज यहाँ पे हैंडल किया है। इस वीडियो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, सो आप थोड़ा सा आराम से करिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।